नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित बर्मन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है birds care and info. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपने parrot को बाइट करने से कैसे रोकें। इससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपका parrot आपको बाइट करता है तो ये आपके लिए बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है उसे टेम करने में। वो कभी टेम नहीं हो पाता क्योंकि वो आपको तेज़ बाइट करता है, जिससे कि आपके फिंगर से खून भी निकल आता है। तो ऐसे क्या करें जिससे कि वो बाइट करना छोड़ दे। आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। तो parrot को biting behavior को सॉल्व करना बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप है। जब तक आप उसके biting behavior को ख़त्म नहीं करते तब तक वो ना ही टेम होगा, ना ही वो टॉकिंग करेगा, ना ही वो आपके साथ फ्रेंडली रहेगा। और मजबूरन अपने parrot को केज में रखना होगा, क्योंकि जब आपका parrot आपके साथ वाइल्डली बिहेव कर रहा है, आपको काट रहा है, तो समझ लीजिए कि वो आपसे डर रहा है, आपके साथ खुश नहीं है, और उसे केज से बाहर निकालेंगे तो वो भाग भी सकता है। तो इसके biting behavior को ख़त्म करने के लिए फर्स्ट स्टेप है कि जब वो आपको काट रहा है तो आप अपनी फिंगर को हटाएं ना, बल्कि उसे काटने दें। और जब वो आपको काट रहा हो तो आप रिएक्ट ना करें। उसे ये नहीं लगना चाहिए कि आपको पेन हो रहा है या दर्द हो रहा है। अगर आपने अपना हाथ हटा लिया तो या ये रिएक्ट करते हो कि आपको दर्द हो रहा है तो आपके parrot को और भी ज़्यादा बढ़ावा मिलता है, वो आपको और भी तेज़ बाइट करने लगता है। अपने parrot को ट्रेन करना है तो थोड़ा पेन बर्दाश्त करना होगा। सेकेंड स्टेप ये है कि मिनरल ब्लॉक दें, जिससे कि वो सेटिस्फाई हो सके, क्योंकि पैरोट्स की नेचुरल हैबिट होती है चीज़ों को काटना या यहाँ तक कि वो अपना पर्च या अपना केजेस को भी काटते हैं। तो आप अपने parrot को मिनरल ब्लॉक या कैल्शियम ब्लॉक ज़रूर दें, जिससे उन्हें कैल्शियम भी मिलेगा और उनकी जो नेचुरल biting habit है वो भी फुलफ़िल हो जाएगा। और थर्ड स्टेप ये है कि आप अपने parrot को बर्ड टॉयज दें, क्योंकि वो केज में पड़े पड़े ऐसे भी वाइल्ड हो जाते हैं, वो बिल्कुल जंगली हो जाते हैं, जिससे कि आपका parrot बाइट ना भी करता हो तो वो आपको बाइट करने लगता है। तो उसे बर्ड टॉयज ज़रूर दें। और फोर्थ एंड इम्पोर्टेंट स्टेप ये है कि आप अपने parrot के पास बैठिए, उससे बातें कीजिए, अपने parrot को बंद कमरे में बाहर निकालें और उसके पास जाने की कोशिश करें, तो इससे आपके parrot के मन से आपका डर धीरे धीरे ख़त्म होने लगेगा। तो फ्रेंड्स, ये थी फोर स्टेप। तो आप ये स्टेप्स को अपने parrot पर इस्तेमाल करते हैं आप, तो आपका parrot आपको बाइट करना छोड़ देगा और इसे आप आसानी से ट्रेन भी कर पाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों में शेयर करना। Thank you.